नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 जून से 15 जुलाई तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, इन दिनों में आपके जीवन का फैसला होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, क्या-क्या लिखा है आपके नसीब में, प्यार, पैसा, इज्जत और दुखों की जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। दोस्तों, आज की यह वीडियो आपके संपूर्ण जानकारी ग्रह गोचर के आधार पर देने वाले हैं कि आपके जीवन से जुड़ी वह कौन सी खुशखबरियां आपको मिलने वाले हैं जिसे आप इतने दिनों से प्रयास करते आ रहे हैं और आपको किन कारणों से सफलता नहीं मिल पा रही है। इसमें दोस्तों आपको आने वाले इन दिनों में आप सभी के जीवन में बहुत ही बड़े बदलाव लेकर आ रहे हैं। कुछ ऐसे परिवर्तन आपके जीवन में होने वाले हैं, कुछ ऐसे अचानक चमत्कार होने वाले हैं जिसे आप कभी भी सपने में नहीं सोचे होंगे। जी हाँ दोस्तों, अब आपके ऊपर एक भगवान का परछाई रहने वाले हैं, जिसे दोस्तों वह भगवान आपके अच्छे कर्मों का देखकर आपके साथ परछाई की तरह चल रहे हैं और अब आने वाले जीवन को बदल कर रख देंगे। अब आपको कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता। जी हाँ दोस्तों, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखें। और दोस्तों आपको इन दिनों में किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे, आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं, कौन कौन सी बड़ी खुशखबरियां आपको यह समय मिलने वाले हैं और आपके स्वास्थ्य कैसा रहेगा। और दोस्तों आपको वीडियो के अंत में एक उपाय भी दिए हैं जिसे यह कर लेंगे दोस्तों तो और भी दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की कर लेंगे। उससे पहले दोस्तों जो भगवान भोलेनाथ के सच्चे भक्त हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, एक लाइक अभी प्रदान करें, क्योंकि दोस्तों भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो सके। तो आइए दोस्तों बात करते हैं चाणक्य जी के एक अच्छे ज्ञान से। दोस्तों आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि दुख भोगने वाला आगे चलकर सुखी हो जाता है। दुख भोगने वाला व्यक्ति आगे चलकर सुखी हो जाता है, मगर दुख देने वाला कभी भी सुखी नहीं हो सकता। इसी के साथ पक्षी अपने पैरों के कारण जाल में फंसते हैं, पक्षी अपने पैरों के कारण जाल में फंसते हैं और मनुष्य अपने जुआ के कारण। इसी के साथ मौन रहना सबसे अच्छा उत्तर है, मौन रहना सबसे अच्छा उत्तर है किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जो आपके शब्दों को महत्व नहीं देता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों इन दिनों में आपको कोई शुभ सूचना मिलने से आप अपने अंदर अद्भुत आत्मविश्वास और आत्मबल महसूस करेंगे। अपने कामों को उचित अंजाम दे पाएंगे। कुछ मुश्किलें आएगी पर साथ ही उनका समाधान भी मिल जाएगा। किसी धार्मिक स्थल में भी समय व्यतीत होगा। संतान द्वारा कोई शुभ समाचार मिलने से घर में प्रसन्नता का माहौल रहेगा। साथ ही पिछले कुछ समय से चल रही किसी दुविधा का भी समाधान निकलेगा।
धन प्राप्ति की दिशा में किए गए सारे प्लान सफलता हासिल करेंगे। नज़दीकी संबंधियों के साथ किसी विशेष मुद्दे पर विचार विमर्श होगा और उचित परिणाम भी सामने आएंगे। आज आप बेहतरीन तरीके से अपने कामों को अंजाम देने में सफल रहेंगे। अपनी छुपी हुई प्रतिभा को समझें और उनका सही दिशा में लगाएं, आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। किसी धार्मिक अथवा आध्यात्मिक स्थान पर जाने से मानसिक सुकून और शांति मिलेगी। आज का ग्रह गोचर आपके लिए अप्रत्याशित लाभ की स्थिति बना रहा है, इसलिए समय का भरपूर सदुपयोग करें। लंबे समय से चली आ रही किसी तनाव और चिंता से राहत मिलेगी। दोस्तों, इन दिनों में आपको दौड़ धूप ज़्यादा रहेगी, परंतु सफलता मिलने की खुशी में आपके ऊपर थकान हावी नहीं होगी। दिन बहुत अधिक लाभकारी है। अपने उद्देश्यों पर ध्यान केंद्रित रखें। अनुभवी लोगों के साथ समय व्यतीत करने से कुछ बेहतरीन सीखने को मिलेगा। दोस्तों, कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करने के लिए उचित समय है। सभी के लिए रिश्तों में सुधार आएगा और चारों तरफ से खुशियां महसूस होगी। घर के रख रखाव तथा साज सज्जा संबंधित कार्यों में भी समय व्यतीत होगा। दोस्तों, भगवान की कृपा से अब आपका दिन आ गया है। अपने सपने और कल्पनाएं साकार करने का समय आ गया है। अपने कार्य को व्यवस्थित रूप से करना और सामान्य बनाकर रखना आपको सफल बनाएगा। समाज में मान सम्मान भी बना रहेगा। यहाँ तक के लिए देखा जाए तो आर्थिक निवेश संबंधी कामों के लिए भी अनुकूल समय है। यह गतिविधियां भविष्य में लाभदायक रहेगी। आज आपके विचार कार्य रूप में परिणत होंगे, जिससे आपके अंदर एक नई ऊर्जा तथा आत्मविश्वास की वृद्धि होगी। इसके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी बरतने की जरूरत है। दोस्तों, ध्यान रखें कि कभी-कभी आत्मविश्वास की कमी तथा आलस की वजह से बनते कामों में रुकावटें आ सकती है। अपनी नकारात्मक कमियों को दूर करके आप बेहतरीन रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों के साथ व्यर्थ घूमने फिरने में अपना समय नष्ट न करें। शेयर सट्टा आदि किसी प्रकार की भी निवेश न करें और किसी अनजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी ना पड़ें। घर में मेहमानों के आगमन से कुछ महत्वपूर्ण कार्य रुक भी सकते हैं। फाइनेंस संबंधी गतिविधियों के मामले में किसी पर भी अधिक भरोसा न करें। सकारात्मक सोच रखें तथा अपने व्यवहार में और अधिक परिपक्वता लाएं। कभी-कभी आपकी शक करने की प्रवृत्ति आपके लिए ही नुकसान का कारण बन सकते हैं और पुरानी जायदाद संबंधित समस्या फिर उठेगी। दोस्तों, कभी-कभी आपका गुस्सा व बहुत अधिक अनुशासित होना दूसरों के लिए समस्या उत्पन्न करेगा। कुछ समय अध्यात्म तथा ईश्वर आराधना में भी व्यतीत करें, इससे आपको मानसिक सुकून मिलेगा। दोस्तों, व्यावसायिक काम को आप किसी भी तरह अपने काम को निकलवाने में समक्ष रहेंगे। साथ ही कुछ नई योजना भी बनेगी। नौकरी पेशा लोगों को भी अपना काम कुशलता से पूरा करने पर सीनियर अफसरों से सकारात्मक परिणाम हासिल होंगे। अपनी व्यावसायिक जिम्मेदारियां आप बखूबी निभाएंगे। कार्यक्षेत्र में शांतिप्रिय तरीके से काम संपन्न होते जाएंगे। नौकरी पेशा लोग एक्स्ट्रा इनकम करने के लिए किसी भी तरह की कोशिश न करें, क्योंकि किसी प्रकार की मानहानि के योग बन रहे हैं। कोई भी व्यावसायिक पेपर वर्क करते समय सावधानी बरतें, जरा सी लापरवाही नुकसानदायक रह सकती है। नए अनुबंध प्राप्त होंगे। इस समय कार्य की गुणवत्ता और अधिक बेहतर बनना अति आवश्यक है। आपकी गृह स्थिति में व्यावसायिक गतिविधियों में सुधार आएगा।
प्रॉपर्टी संबंधित कामों में सफलता मिलने के योग हैं। बिजनेस बढ़ाने के लिए भी महत्वपूर्ण योजना बनेगी और सफलता मिलेगी। नौकरी में अपने लक्ष्य प्राप्त करने से राहत रहेगी। दोस्तों, घर परिवार में खुशी भरा वातावरण रहेगा तथा किसी पारिवारिक अविवाहित व्यक्ति के लिए उचित रिश्ता आने की संभावना है। पति पत्नी के बीच कुछ समय से चल रही गलतफहमी का निवारण होगा। उन संबंधों में पुनः मधुरता आएगी। वैवाहिक संबंध मधुर रहेंगे, परंतु मित्रों से अधिक मेलजोल रखना आपसी संबंधों में परेशानी का उत्पन्न कर सकता है। पति पत्नी के संबंध मधुर रहेंगे। प्रेम संबंध में अपने साथी के प्रति ईमानदार रहें। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के लेकर देखा जाए तो कफ और खांसी की वजह से गले और छाती में दर्द महसूस होगा। लापरवाही बिल्कुल ना करते हैं और उचित इलाज अवश्य लें। आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, परंतु अपनी दिनचर्या और खान पान को सीमित ही रखें। मांसपेशियों में खिंचाव और दर्द जैसी समस्या रहेगी। व्यायाम और योगा पर ध्यान देना अति आवश्यक है। सिर दर्द व थकान जैसी दिक्कतें महसूस होगी। गर्मी से अपना बचाव रखें। दोस्तों, आप बात करें तो आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, आप अपने भाग्य को चमकाने के लिए हर रोज सूर्य भगवान को जल दें। ऐसा करने से नौकरी और बिजनेस संबंधित समस्याएं खत्म होती है। सूर्य भगवान को नियमित जल देने के साथ आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करें। इससे सूर्य भगवान अनुकूल बने रहते हैं, जिससे हृदय पर अच्छा प्रभाव पड़ता है। हृदय रोग की आशंका कम होती है। चलिए दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग आसमानी है और भाग्यशाली अंक दो है। दोस्तों, भगवान देवों के देव महादेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।